ये जो मेरे पास में सिंगल फेस का contactor है, इस contactor को हम कैसे एक Sensor के द्वारा कंट्रोल करेंगे उसी के बारे में इस वीडियो के माध्यम से सीखने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। थ्री फेस का जो contactor होता है और जो सिंगल फेस का contactor होता है, इन दोनों में केवल डिफरेंस ये है कि जो हमारा थ्री फेस का contactor है, इस contactor में हमें तीन पावर टर्मिनल मिल जाएगा कनेक्शन करने के लिए, और जो सिंगल फेस का contactor है उसमें आपको केवल दो पावर टर्मिनल मिलेगा कनेक्शन करने के लिए। अब इन दोनों पावर टर्मिनल पे आप चाहे तो फेस और न्यूट्रल को कनेक्ट कर सकते हो या फिर आप दो अलग अलग फेस सप्लाई का इस्तेमाल कर सकते हो। इसके अलावा यहाँ पे जो मेरे पास में सिंगल फेस का contactor है, इसमें थोड़ा सा एक चीज एडिशनल दिया गया है। एडिशनल यहाँ पर यह है कि इस स्विच में आप देखोगे यहाँ पर एक लीवर दिया गया है। इसमें जो यहाँ पर लीवर दिया गया है, इस लीवर को यदि आप नीचे की तरफ कर दोगे तो इस कंडीशन में आपका जो ये contactor है, ये contactor आपका परमानेंटली ऑफ हो जाएगा। यानी कि जब तक आप इसको नॉर्मल ना करो तब तक ये ऑन नहीं होने वाला है। तो फिलहाल के टाइम पे इस contactor का हम पावर wiring समझ लेते हैं, उसके बाद हम कंट्रोल wiring करना सीखेंगे। तो पावर wiring करने के लिए यहाँ पर आपको टू पोल वाली एमसीबी का इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो यहाँ पर जो मेरे पास में एमसीबी है, इसमें आप देख सकते हो दो टर्मिनल दिया गया है कनेक्शन करने के लिए। ये जो टू पोल वाली एमसीबी है, इस एमसीबी को सबसे पहले हम हमारा जो इनकमिंग पावर सप्लाई होगा उसको ले जाके एमसीबी को हम इनपुट पावर सप्लाई प्रोवाइड कर देंगे। अब इस एमसीबी के आउटपुट टर्मिनल पर हम एक फेस wire को कनेक्ट कर देंगे और इस wire को ले जाके हमें क्या करना है कि जो हमारा contactor है, इस contactor में आप देखोगे आपको यहाँ पर वन और थ्री नंबर का टर्मिनल मिल जाएगा। वन और थ्री नंबर का जो टर्मिनल है ये पावर टर्मिनल है और इसका आउटपुट आपको नीचे में टू और फोर नंबर का टर्मिनल में मिल जाएगा। तो आपको क्या करना है, ये जो wire हमने कनेक्ट किए इस wire के दूसरे सिरे को ले जाके हमारा जो यहाँ पर एक नंबर का टर्मिनल है इस टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देंगे। इसी प्रकार से इस एमसीबी के आउटपुट टर्मिनल पर हम एक ब्लैक wire को कनेक्ट कर देंगे न्यूट्रल पावर सप्लाई के लिए। अब इस wire का जो दूसरा सिरा होगा इसको ले जाएंगे और contactor का जो तीन नंबर का टर्मिनल है उस टर्मिनल के साथ इस wire को हम कनेक्ट कर देंगे। अब इस contactor के द्वारा मुझे इस लैंप को चालू और बंद करना है। तो इसके लिए मैं क्या करूंगा, यहाँ पर मेरा जो लैंप है इस लैंप का जो फेस वाली wire होगी इस wire को लेके जाऊंगा और आप यहाँ पे देख सकते हो contactor में यहाँ पे दो लिखा हुआ है। इसका मतलब ये है कि ये जो आउटपुट वाला टर्मिनल है इस पे हमें इस wire को ले जाके कनेक्ट करना होगा और जो दूसरा wire होगा इसको ले जाके हम चार नंबर के टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे।
अब ये जो contactor है, इस contactor को हमें इस Sensor के द्वारा कंट्रोल करना है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, जो हमारा Sensor है इस Sensor का सबसे पहले तो ऑपरेटिंग वोल्टेज देख लेंगे। इस Sensor में यदि आप देखोगे तो आपको यहाँ पर लिखा हुआ मिल जाएगा 250 वोल्ट एसी, यानी कि ये वाला जो मेरा Sensor है, Sensor मेरा एसी पावर सप्लाई पे वर्क करेगा, वो भी 250 वोल्ट पे। अब इस Sensor का जो दो wire है, इन दोनों wire में से एक wire को आपको ले लेना है और इस wire को ले जाके आपका जो एमसीबी है, एमसीबी में जहां पे आपको फेज सप्लाई मिलेगा उस टर्मिनल के साथ आपको इस wire को कनेक्ट करना होगा। मैंने यहाँ पर ब्राउन wire को फेज सप्लाई के साथ कनेक्ट कर दिया। अब इस Sensor का जो दूसरा wire होगा, इसको ले जाके आपको इस contactor को ऑन करने के लिए पावर सप्लाई देना है। तो इसके लिए मैं क्या करूंगा, इस wire को ले जाके यहाँ पर जो ए वन वाला टर्मिनल है, आप देख सकते हो इस contactor के ऊपर में यहाँ पर ए वन लिखा हुआ है, तो इसी टर्मिनल के साथ आपको इस wire को कनेक्ट करना होगा। तो मैंने यहाँ पर इस wire को कनेक्ट कर दिया। तो इस contactor को ऑपरेट करने के लिए हमने Sensor के द्वारा फेज सप्लाई प्रोवाइड कर दिए। अब हमें इसको न्यूट्रल सप्लाई प्रोवाइड करना है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, ये जो हमारा एमसीबी है, एमसीबी में जहां पे हमें न्यूट्रल पावर सप्लाई मिलेगा उस टर्मिनल के साथ हम एक wire को कनेक्ट कर देंगे। अब इस wire का जो दूसरा सिरा होगा, इसको ले जाके जो हमारा contactor है, इस contactor के ऊपर में आप देखोगे यहाँ पर ए टू लिखा हुआ है, तो इसी टर्मिनल के साथ हम इस wire को ले जाके कनेक्ट कर देंगे। तो ये जो contactor है, इस contactor को Sensor के द्वारा ऑपरेट करने के लिए हमें कनेक्शन केवल इतना ही करना होता है। अब यदि मैं यहाँ पर एमसीबी को ऑन कर दूं, एमसीबी को ऑन करने के बाद यदि Sensor के सामने किसी भी मेटल पार्ट को लेके जाऊंगा तो हमारा contactor ऑन हो जाएगा। आप देख सकते हो लैंप हमारा ऑन हो चुका है। अब यदि मैं इस टेस्टर को रिमूव कर दूं यहाँ से, तो आप देखोगे लैंप ऑफ हो गया। यहाँ पर देखिए lamp on, lamp off, on off, on off. आप देख सकते हो हमारा जो Sensor है, इस Sensor के द्वारा हम contactor को कंट्रोल कर पा रहे हैं। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो यदि आपको पसंद आया है तो इस वीडियो पर लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।